जय हिंद, BajrangiStudyPoint में आप सभी का स्वागत है। साथियों, बड़े लंबे अंतराल के बाद forestguard DV की नोटिस देखने को मिली और उसके बाद अब आयोग द्वारा डीवी का शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। यानी लगभग पाँच साल इंतजार करने के बाद आज ये अवसर आया है कि जब forestguard वाले अभ्यर्थी अपनी डीवी कराएंगे और इनकी डीवी 11 जुलाई से स्टार्ट है, जो कि 26 जुलाई तक चलेगी और 12 दिनों में आयोग डीवी कंप्लीट करवा लेगा। तो ऐसे में चूंकि वैकेंसी काफ़ी पुरानी है और बहुत से अभ्यर्थी ओवर एज भी हो रहे हैं और उनको अब शायद किसी दूसरी वैकेंसी में बैठने का मौका ना मिले, तो इसलिए forestguard अभ्यर्थियों की तरफ से मेरा ये सभी से निवेदन है कि जो भी कहीं सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं वह अपनी DV skip जरूर करें, क्योंकि DV skip दान आज का सबसे बड़ा दान माना जाता है और इसे आप महादान भी कंसीडर कर सकते हैं। देखिए, दान तो वही है ना जो किसी की ज़िंदगी बचाता है या बनाता है। तो अगर आप लोग डीवी की स्किप करेंगे तो ये भी एक दान माना जाएगा, क्योंकि किसी दूसरे की ज़िंदगी बनेगी। तो इसीलिए इंसानियत दिखाने का और हीरो बनने का यह सबसे बड़ा मौका है और सबसे सही समय है। यानी आप लोग अगर सोचते होंगे कि यार मैं भी भगत सिंह की तरह कुछ करूं, मैं भी चंद्रशेखर आज़ाद की तरह कुछ करूं, तो आपको उनकी तरह कुछ नहीं करना है, क्योंकि अब देश गुलाम तो रहा नहीं। लेकिन जो अभी मुख्य धारा में नहीं जुड़े हैं आपको उनको जोड़ने का काम करना है। भाई भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद ने इंसानियत दिखाई थी और सबके साथ अच्छा व्यवहार किया था और जहाँ ज़रूरत थी वहाँ सबके लिए लड़े भी थे वो। तो अब आज आपका समय है इंसानियत दिखाने का और हीरो बनने का, क्योंकि इससे बड़ा मौका और इससे सही समय कुछ नहीं हो सकता। क्योंकि आज आपके पास मौका भी है, आज आपके पास समय भी है कि अगर आप कहीं पे सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं तो इस DV skip में अपना योगदान दें, क्योंकि एक DV skip से एक परिवार को खुशी मिलेगी। तो भाई इंसानियत में इससे बड़ी उपलब्धि और क्या होगी कि अगर आपकी वजह से किसी परिवार को खुशी मिलती है। तो इस महादान में अपना योगदान दीजिए, क्योंकि अगर आप किसी की मदद करेंगे तो आपकी कभी ना कभी कोई मदद करेगा। कुछ और बातें बातें मैं आपसे कर लूँ कि forestguard DV skip अभियान में आप सभी अपना साथ दें और किसी के बूढ़े माँ बाप की लाठी बने, क्योंकि आपकी वजह से किसी गरीब परिवार में कोई लड़का सरकारी नौकरी पा जाएगा। यानी परिवार आपके मात्र DV skip करने से समाज को मुख्यधारा से जुड़ेगा और आपको बहुत दुआएं देगा। देखिए, आप सोचेंगे कि डीवी मैं स्किप करूंगा, मुझे कैसे दुआएं मिलेंगी, तो आपको इनडायरेक्टली दुआएं मिलेंगी ज़रूर, क्योंकि जो जिसका सिलेक्शन होगा वो सोचेगा कि जिसने भाई डीवी अपनी स्किप किया हो, भगवान उसको हमेशा सभी खुशियां दे, सभी उपलब्धियां दे। और उन बूढ़े माँ बाप भी यही कहेंगे कि आप सभी के DV skip करने मात्र से हमारा बेटा बेटी चयनित हुआ है। तो इसीलिए DV skip दान महादान है। सबसे पहले चयनित अभ्यर्थियों से निवेदन है कि एक DV skip करके एक घर में खुशियाँ बांटें, यानी एक DV skip करेंगे तो आपको एक घर में खुशियाँ आप फैलाएंगे। और बाकी मेरा निवेदन कुछ उन अभ्यर्थियों से है जो कि लेखपाल में है। देखिए, सबसे बड़ी वैकेंसी forestguard के लिए लेखपाल की मानी जाती है, क्योंकि इसमें लगभग कॉमन जो है वो 300 से 400 अभ्यर्थी हैं। अरे यार, तो 300 से 400 अभ्यर्थी हैं यहाँ पर।
और आप लोगों का सिर्फ ज्वाइनिंग ही होनी है, तो ज्वाइनिंग तो कभी ना कभी हो ही जाएगी। भाई जिनका नाम आ चुका है अब उनको ज्वाइनिंग तो मिलनी है, बस ये है थोड़ा लेट लतीफ़ हो सकता है, लेकिन आपकी ज्वाइनिंग तो कंफर्म है, ये तो मान के चलिए, क्योंकि भाई आपका फाइनल रिजल्ट में नाम आया, फाइनल लिस्ट में नाम आया है। तो इसीलिए लेखपाल वाले हर हाल में अपनी डीवी को स्किप कर दें। उसके बाद वीडियो वालों से देखिए, वीडियो में जिनके 220 से ज़्यादा नंबर हैं वो हर हाल में अपनी DV skip करें, क्योंकि देखिए कट ऑफ 215 से ऊपर नहीं जाएगी, लेकिन अगर आपके 220 है तो हर हाल में अपनी डीवी जरूर स्किप करें। फिर वन दरोगा, अगर वन दरोगा में आपके 80 प्लस हैं तब भी आप इसमें अपना योगदान दे सकते हैं। और ग्रुप डी में जिनका भाई चयन हो चुका पहले से और जो इसमें forestguard में हैं वो भी अपना योगदान करें। और रेलवे वाले जो भी अभ्यर्थी हैं सिलेक्टेड हैं, कहीं ना कहीं चयनित हैं, तो वो अपना योगदान दें। और एसएससी जीडी और अन्य एसएससी की भर्तियों में जो चयनित अभ्यर्थी हैं वो उनसे निवेदन है कि आप सभी DV skip ज़रूर करें। और जैसे लेखपाल वाले लोग हैं तो वो अगर आप लोग चाहें तो अपना डीवी रिजर्व डेट में कराइए। रिजर्व डेट जो है 26 तारीख है, तो अगर आप 26 कराते हैं और हो सकता है उससे पहले आपका रिजल्ट फाइनल आ जाए, यानी अगर आप अपनी डेट में ना कराएंगे, 26 रिजर्व डेट में कराएंगे, इससे भी बहुत लोगों को फायदा मिलेगा। और हो सकता है कि 8 अप्रैल को, सॉरी 8 जुलाई को जो सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग होनी है उसमें आपको ज्वाइनिंग का रास्ता क्लियर कर दिया जाए। तो सभी अभ्यर्थियों की तरफ से मेरा यही निवेदन है कि जो भी कहीं सिलेक्टेड हैं इस DV अभियान में अपना सहयोग दें और इस महादान में भी अपना दान दें। और लेखपाल वालों से मैं स्पेशली ये कहना चाहूँगा कि देखिए, आप पहली बात है कि आपका रिजल्ट परिवर्तित होने वाला नहीं है, यानी जो है वही होगा। जितने लोगों का रिजल्ट में नाम आया है उनकी ज्वाइनिंग 100% तय है। अब आप ये ना सोचें कि मेरी ज्वाइनिंग होगी कि नहीं, अगर आपका नाम आया है तो आपकी ज्वाइनिंग 100% कन्फर्म है। और ज़्यादा संभावना यही कि 8 जुलाई को भर्ती से स्टे हट जाएगा, और अगर थोड़ा विलंब या लेट होता भी है तो जुलाई में भी आपकी भर्ती कोर्ट केस के लिए हमेशा से मुक्त हो जाएगी, क्योंकि आयोग पर बहुत दबाव है, वो पैरवी अच्छे से करेगा, क्योंकि जो मेन कॉमन अभ्यर्थी हैं वह लेखपाल के ही हैं forestguard में। तो आप सभी लोग जो भी चयनित हो चुके हैं, जिन्हें अभी ज्वाइनिंग के लिए वेट कर रहे हैं, वह सभी लोग DV skip कर दें। और अगर आप सोचेंगे कि हाँ मैं क्यों करूं, क्या मेरे करने से ही सबको ज्वाइनिंग मिल जाएगी, यानी क्या मेरे इस DV skip करने से ही सब कुछ हो जाएगा, तो बिल्कुल जब एक एक लोग जुड़ेंगे तभी तो धीरे धीरे कारवां बढ़ेगा। अगर एक ने किया तो धीरे धीरे इसमें जैसे 300-400 लोग हैं, तो अगर 300-400 लोग सभी ने स्किप कर दिया तो कट ऑफ कितनी नीचे आ सकती है, आप सभी सोचिए। तो इसलिए each and every DV skip is important, क्योंकि पद 655 ही हैं और आप सभी सहयोग करेंगे तो कट ऑफ हर हाल में नीचे आएगी। और अगर आप लोग डीवी करा लेंगे, यानी अगर आप लोग डीवी करा लेंगे तो आप चाह कर भी फाइनल रिजल्ट में नाम आने से नहीं रोक सकते, क्योंकि अगर आपके नंबर ठीक ठाक हैं, अच्छे हैं, 150 से ऊपर हैं, तो भाई आपका फाइनल रिजल्ट में नाम आ जाएगा और बाद में सीट खाली चली जाएगी। तो इससे बहुत से अभ्यर्थियों की सीट छिन सकती है। तो इसीलिए आप लोग DV skip करें, जिससे बहुत लोगों का नुकसान होगा, क्योंकि forestguard फाइनल रिजल्ट आने से पहले आपकी ज्वाइनिंग होना निश्चित है, क्योंकि भाई forestguard का रिजल्ट जो है वो सितंबर में आएगा और उससे पहले तो आपकी ज्वाइनिंग हो ही जाएगी। तो इसीलिए आप लोग अपने छोटे भाई बहन के लिए एक DV skip कर दें। और आप लोगों से इसलिए यह कहा जा रहा है क्योंकि आप लोग इस परिस्थिति से गुजर चुके हैं कि भाई सिलेक्शन की जो, जो खुशी होती है वह क्या होती है। तो कृपया सभी लो-, चयनित लोग इस बात को समझें कि भाई अगर कोई सिलेक्शन आता है, कहीं पर नाम आता है तो कितनी ज़्यादा खुशी मिलती है खुद को और घर वालों को भी। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा और DV skip करें और इस अभियान में सभी का साथ दें और इंसानियत दिखाकर अपना फ़र्ज़ अदा करें। तो एट लास्ट मेरा यही कहना है कि अगर आप लोग एक परिवार को खुशी दे सकते हैं, आपकी वजह से कुछ हो सकता है, तो आप DV ज़रूर स्किप करें, क्योंकि जब आपकी सरकारी जॉब लगी थी, लगी होगी, तब आपके घर वालों को कितनी खुशी हुई होगी और ऐसी ही खुशी आप अपने भाइयों और बहनों को दे दें। अगर आप पहले से ही कहीं चयनित हों तो please UP forest guard DV skip कर दें। यानी एक DV skip, एक परिवार, एक माँ और एक बूढ़े माँ बाप का आशीर्वाद। तो आपको बहुत ज़्यादा ये दिखाने की ज़रूरत नहीं कि मेरे पास कितने ज्वाइनिंग लेटर्स हैं, उससे ज़्यादा कहीं आप ये दिखाइए कि मैंने कितनों की मदद करी है और कितने परिवार मेरी वजह से खुशहाल हुए हैं। और बाकी सरकारी नौकरी की मिलने की खुशी तो आपको पता ही है कि कितनी होती है। तो समझदार बनिए, जिम्मेदार नागरिक बनिए, जिम्मेदार इंसान बनिए, इंसानियत अपनाइए और DV skip करिए हर हाल में। और अगर आपको ज़्यादा डर लग रहा है तो आप जो रिजर्व्ड डेट है उसमें आप अपनी DV करा सकते हैं, लेकिन हो सके तो DV skip ही करिए, क्योंकि आप सभी का फाइनल होना तय है। और जो लोग सिलेक्टेड हैं वो तो हर हाल में स्किप कर दें, क्योंकि भगवान सब कुछ देख रहा है, उससे कुछ छुपा हुआ नहीं है। अगर आप आज किसी की मदद करेंगे तो आने वाले दिनों में कभी ना कभी आपकी मदद भी कोई करेगा। तो जो लोग DV skip करते हैं उनका हमारी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आपने अन्य किसी को मौका दिया है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जो कहना था मुझे आपको शायद अच्छे से समझ आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा कि इंसानियत दिखाने का इससे बड़ा मौका और हीरे बनने का इससे सही समय नहीं हो सकता। तो अपनी DV skip करें, किसी घर में खुशियां दें और खुद खुश रहें। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।